अस्सलाम अभी हम देखते हैं distributed operating system. Distributed operating system नाम से ज़ाहिर है कि collection of independent computers which are connected through networks. किसी भी नेटवर्क के ज़रिए जो कंप्यूटर जुड़े हुए होते हैं, वो डिस्ट्रीब्यूटेड operating system कहलाते हैं। उन सब में एक ही operating system वर्क कर रहा होता है। ये कम्युनिकेशन सिस्टम में कम्युनिकेशन नेटवर्क के थ्रू मुख्तलिफ़ किस्म के कंप्यूटर्स, ये कंप्यूटर्स हैं, आपस में कनेक्टेड हैं थ्रू ए कम्युनिकेशन नेटवर्क। अब इसका फ़ायदा ये है कि इसका एक सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर होता है, मल्टीपल पॉइंट ऑफ फेलियर नहीं होता कि वहाँ से भी फेल हो सकता है, वहाँ से भी फेल हो सकता है, वहाँ से भी। सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। इसकी हमें ज़रूरत क्यों पड़ी? दिन ब दिन जो आईटी रिलेटेड जॉब्स हैं या आईटी रिलेटेड काम है वो दिन ब दिन बढ़ रहा है, तो एक सिंगल कंप्यूटर इसको हैंडल नहीं कर सकता। तो इसके लिए मुख्तलिफ कलेक्शन ऑफ इंडिपेंडेंट कंप्यूटर्स होने चाहिए जो कि मिलकर काम करें, तब इतना ज़्यादा काम को मैनेज किया जा सकता है। क्योंकि बड़े लेवल पे अब कंप्यूटर यूज़ होते हैं, बहुत सारे इंडस्ट्रीज़ जिसमें पता नहीं कितने कितनी बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं, उन सब का हिसाब किताब रखना होता है। इसके अलावा सॉफ्टवेयर हाउस होते हैं बहुत बड़े बड़े, ठीक हो गया। ये एक सिंगल कंप्यूटर का काम नहीं हो सकता, इसके लिए डिस्ट्रीब्यूटेड operating system ही ज़्यादा यूज़फुल है। अगर रियल वर्किंग करनी है तो ये सब भी करना पड़ेगा। अब एलिमेंट्स ऑफ डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम, अब इसमें operating system के एलिमेंट्स कौन कौन से अनासर हो सकते हैं। ऑपरेट इसमें हम कोई भी एक प्रोजेक्ट लेते हैं, ठीक हो गया, उसको सब के अंदर डिवाइड कर देते हैं, सब कंप्यूटर्स के अंदर जो कि कम्युनिकेशन नेटवर्क के अंदर होते हैं, ताकि वो सब उसको मिलकर एक फिनिश्ड प्रोजेक्ट की शक्ल में दें जो कि रेडी फॉर रिलीज़ हो सके, जो कि पब्लिक के सामने या किसी के सामने भी जिसने उसको ऑर्डर दिया हुआ है उसके सामने फिनिश्ड प्रोजेक्ट के तौर पर उनको पेश किया जा सके। और इसमें वही बात के splits the job into pieces, सब जो डिस्ट्रीब्यूटेड में कनेक्टेड कंप्यूटर्स होते हैं उन सब के ज़िम्मे कुछ ना कुछ काम लगा दिया जाता है। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर वीडियो का है तो साउंड को वो है वो हैंडल करेगा, उसकी क्वालिटी को वो हैंडल करेगा, वीडियो क्वालिटी को कोई और हैंडल करेगा, ठीक हो गया। मोशंस, पिक्चर्स, यानी उसमें जितने भी शोबे हैं उनको मुख्तलिफ़ कंप्यूटर्स में तकसीम कर दिया जाता है, जिनके ऊपर फिर मुख्तलिफ़ बंदे बैठे हुए होते हैं।
और ये जो कंप्यूटर्स होते हैं, ये हंड्रेड्स टू थाउजेंड्स हो सकते हैं। मतलब जितना बड़ा प्रोजेक्ट होगा, इसको बढ़ाते जाते हैं ज़रूरत के मुताबिक। अब डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम के कुछ करेक्टरिस्टिक्स हैं, जिनमें स्केलेबिलिटी स्केलेबिलिटी जब ज़रूरत पड़े तो उसको एक्सटेंड किया जा सके ज़रूरत के मुताबिक। कंकरेंसी यानी जो है वो स्मूथली काम करे, बहुत सारे प्रोसेस मिलके इकट्ठे काम करें सिमल्टेनियसली इकट्ठे यकसा एक साथ मिलकर चल सकें। अवेलेबिलिटी यह होता है कि अगर कोई भी एक नोड ख़राब हो जाए, कोई एक कंप्यूटर डिवाइस ख़राब हो जाए, तब भी वर्किंग के लिए वो सारा का सारा नेटवर्क फेल ना हो, बाकी जो है वो हमें अवेलेबल हो। किसी एक की वजह से काम ख़राब नहीं होता, बाकी काम उसी तरह कर रहे होते हैं। ट्रांसपेरेंसी जो एक्सटर्नल मैनेजर होता है या कोई प्रोग्रामर होता है, वो इस सारे सिस्टम को एक सिंगल यूनिट के तौर पर देख सके। यानी उसको हर एक कंप्यूटर के पास जाकर हज़ारों कंप्यूटर होते हैं, हर एक पे जाकर उसकी वर्किंग चेक ना करना पड़े, बल्कि उस सारे को वो एक ही कंप्यूटर पर देख कर बैठ कर एक सिंगल यूनिट के तौर पर देख सके। हेट्रोजेनिटी इसमें यह है कि ज़रूरी नहीं है कि हर कंप्यूटर, हर डिवाइस सेम तरह की हो, उसके, उसमें मुख्तलिफ़ किस्म के अनासर होते। वीडियो के दरमियान कॉल आ गई थी जिससे कट हो गया सारा सिस्टम। हेट्रोजेनिटी के बारे में बात हो रही थी कि मुख्तलिफ़ किस्म के कंपोनेंट को डील किया जाता है डिस्ट्रीब्यूटेड operating system. ये एबिलिटी रखता है कि हर एक के अंदर सेम स्पेसिफिकेशन नहीं होती, हर कंप्यूटर के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म के कंपोनेंट को भी ये डील कर सके, ये उसका करेक्टर होना चाहिए। ठीक हो गया। अब डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम जो है वो यूज़ किधर किधर होता है। अब आमतौर पर ये उधर ही यूज़ होता है जिधर एक सिंगल कंप्यूटर के बस की बात ना हो कि वो कोई टास्क परफॉर्म कर सके। इसीलिए बार बार बात हो रही है कि बहुत सारे कंप्यूटर का नेटवर्क मिला के उस फंक्शन को परफॉर्म किया जाता है जो कि बड़े लेवल पे होता है। अब ये यूज़ किधर किधर होता है? टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क्स होते हैं हमारे पास, मुख्तलिफ़ कंपनियों के, मुख्तलिफ़ मुल्क के अंदर एजेंसीज होती हैं, टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क्स उधर यूज़ होता है। I think ये जो हमारी पाकिस्तान की पीटीआई है, ये भी टेलीकम्युनिकेशन नेटवर्क है। इसके अलावा graphic and video rendering system, ये एक किस्म का कारोबार होता है। वीडियोज़ को लेना, उनको फिनिश प्रोजेक्ट के तौर पर बनाकर पेश करना मतलूबा अफराद को जिन्होंने उसके बारे में कहा हुआ होता है। साइंटिफिक कंप्यूटिंग हो गया, लाइब्रेरी, साइंटिफिक लैब्स के अंदर जो यूज़ होता है, जो हिसाब किताब रखती है, यानी केमिकल्स के बाद जो डील करता है। इसके अलावा यानी जो साइंटिफिक लैब्स होती हैं वो सारा मेन सिस्टम कंप्यूटर ही परफॉर्म कर रहे होते हैं, टेस्टिंग वगैरह।
मल्टी यूज़र वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, मुख्तलिफ़ किस्म के जगहों पर बैठ के लोग, चाहे वो एक मुल्क में चाहे पूरी दुनिया में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग होती है, मुख्तलिफ़ डॉक्टरों की हो गई, इंजीनियर्स की हो गई, ठीक है, किसी भी प्रोजेक्ट के बारे में, या वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन मुख्तलिफ़ कॉन्फ्रेंसेस जो होता है वो अरेंज करवाता है, वो सारी इसी सिस्टम के अंदर आती है। Multiplayer video games just like PUBG वगैरह हो गया, ओके हो गया। ये था जी डिस्ट्रीब्यूटेड operating system के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन। एनुअल पेपर में अगर ये आ जाए, इसी इंफॉर्मेशन को थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिख दिया जाता है। यही कुलिया होता है कि बार बार सेम चीज़ों को थोड़ा सा एक्सपेंड करके लिखें तो नंबर आ जाते हैं। ओके, इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।